हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। ये वीडियो हमारा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2023 को ध्यान में रखकर बनाया गया कंप्यूटर जीके का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, जिनके इर्द गिर्द आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। लगभग दोस्तों सेम लेवल के सेम ट्रेंड्स के क्वेश्चन इस वीडियो में रखे गए हैं, जिनके आगे पूछे जाने की पूरी की पूरी संभावना है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें, ताकि कंप्यूटर जीके के प्रश्नों में आप लोग अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक की ओर चलते हैं। क्वेश्चन हमारा, वाईफाई का पूर्ण नाम क्या है, यानी कि फुल फॉर्म बताने हैं हम लोगों को। पूरा ऑप्शन नहीं चेक करेंगे, केवल क्वेश्चन देखेंगे, आंसर करेंगे, पुनः आगे बढ़ेंगे। तो राइट आंसर क्या होगा, वाईफाई का पूर्ण नाम क्या है, वायरलेस फिडेलिटी, यानी कि ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोग भी सॉल्व करने का प्रयास करें। आप लोगों को लगभग पंद्रह से बीस सेकेंड का समय मिल रहा है और सॉल्व करना भी चाहिए, क्योंकि ऐसे करने से आप लोगों का कंसंट्रेशन कंटिन्यू बना रहता है। क्वेश्चन है, निम्न में से किसी भी ब्राउजर या वेबसाइट का पहला या मुख्य वेब पेज क्या होता है। आप लोग जानते हैं दोस्तों लगभग एंड्रॉयड सेट अब हर लोगों के पास है। तो दोस्तों काफ़ी कुछ चीज़ें आप लोग जानते हैं, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने का प्रयास करें। राइट आंसर क्या होगा, निम्न में से किसी भी ब्राउजर या वेबसाइट का पहला या मुख्य वेब पेज क्या होता है, तो होम पेज होता है। क्या होता है, होम पेज होता है। ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, बिजली की विफलता के दौरान डाटा के नुकसान को रोकने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन को समझने का प्रयास करें। बिजली की विफलता के दौरान डाटा के नुकसान को रोकने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है, तो किस डिवाइस का किया जाता है, यूपीएस का प्रयोग किया जाता है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। कंप्यूटर नेटवर्क में एल ए एन का पूर्ण रूप क्या होता है, यानी फुल फॉर्म बताने यहाँ पर भी हमें। तो एल ए एन का फुल नाम क्या होता है दोस्तों, फुल फॉर्म क्या होता है, local area network. B number विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छोटे ग्राफिकल चिन्ह जो कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित होते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो किस नाम से उनको जाना जाता है दोस्तों, आइकन के नाम से जाना जाता है। क्या, आइकन। ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर में बग एक तरह का क्या होता है, लगभग सभी लोग जानते होंगे, बार बार पूछा जाता है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। तो बग क्या होता है, एक तरह का एरर होता है। सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बाइनरी अंक अर्थात जीरो और वन, बाइनरी अंक अर्थात जीरो और वन को संयुक्त रूप से क्या कहते हैं, तो किस नाम से जाना जाता है, बिट के नाम से जाना जाता है। डी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। बाइट नहीं करेंगे, कंफ्यूजन नहीं करेंगे, यहाँ पे ध्यान रखेंगे, बिट के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर एट को।
क्वेश्चन है दोस्तों, इंटरनेट में प्रयुक्त होने वाली लैंग्वेज कौन सी है? तो इनमें से हम लोगों को बताना दोस्तों कि इंटरनेट में जो लैंग्वेज प्रयुक्त होती है वो कौन सी है, तो जावा है। ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन दोस्तों, मॉनिटर के डिस्प्ले, क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे। मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को कैसे मापा जाता है, बार बार पूछा जाता है क्वेश्चन दोस्तों। तो राइट आंसर क्या होगा? मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को कैसे मापा जाता है? डायगनली मापा जाता है। सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली जावा भाषा को किस कंपनी ने बनाया? हम लोगों ने जावा भाषा को भी क्वेश्चन को सॉल्व किया। अब क्वेश्चन पूछा जा रहा है कंप्यूटर में प्रयोग होने वाली जावा भाषा को किस कंपनी ने बनाया? तो माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया। किसने? माइक्रोसॉफ्ट ने। ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को क्या कहते हैं? बार बार पूछा था दोस्तों, कई बार आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व किए होंगे। एक हाईलाइटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को क्या कहा जाता है? तो मदरबोर्ड के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मदरबोर्ड के नाम से। डी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, कंपाइलर और ट्रांसलेटर एक तरह का क्या होता है? कंपाइलर और ट्रांसलेटर एक तरह का क्या होता है? तो क्या होता है दोस्तों? सॉफ्टवेयर होता है। वी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, लाइनक्स कौन सा सॉफ्टवेयर है? ये पूछा जा रहा है कि लाइनक्स कौन सा सॉफ्टवेयर है? तो लाइनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। क्या है? ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है लाइनक्स, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, आउटपुट देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? आप थोड़ा सा यहाँ पे विकल्प देख लेंगे। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है। सीपीयू दिया गया है, मॉनिटर दिया गया है, कीबोर्ड दिया गया है और प्रिंटर दिया गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है आउटपुट देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो इनमें से किसका प्रयोग होता है? मॉनिटर का प्रयोग होता है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, किसी नेटवर्क पर ऑनलाइन लिखित वार्तालाप को क्या कहा जाता है? हाईलाइटेड क्वेश्चन दोस्तों, अगर मौखिक की बात होती है तो कॉल जो हम लोग फोन करते हैं वो आंसर होता है, लेकिन किसी नेटवर्क पर जो ऑनलाइन लिखित वार्तालाप होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? चैटिंग के नाम से जाना जाता है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे तो मशीनी भाषा पे कार्य करता है। किस भाषा पे? मशीनी भाषा पे कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? मेमोरी तो क्या दोस्तों, मेमोरी एक स्टोरेज डिवाइस है। क्या स्टोरेज डिवाइस है? ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
क्वेश्चन है दोस्तों, ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो कागज पर पेंसिल द्वारा लिखित जानकारी स्कैन कर पढ़ता है। क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे, तुरंत आंसर निकल आएगा। ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जो कागज पर पेंसिल द्वारा लिखित जानकारी स्कैन कर पढ़ता है, किस नाम से? ओ एम आर के नाम से। किस नाम से? ओ एम आर के नाम से, यानी कि सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ है? कंप्यूटर हिस्ट्री से क्वेश्चन है दोस्तों, यानी बैक में स्टेटिक क्वेश्चन बन गया है। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ स्थित है? तो कहाँ? नई दिल्ली में। डी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे। निम्न में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? नहीं बताने दोस्तों, ध्यान देंगे आप लोग। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो वर्ड पैड है एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इस पर हम लोग कार्य करते हैं, फोटोशॉप पे भी करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट पे करते हैं, लेकिन जो विंडो टेन है दोस्तों इस पर वर्क तो नहीं करते हैं, ये हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बन जाएगा। ए नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, विंडोज शटडाउन करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे तरीके से भी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन है, विंडोज शट डाउन करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो क्या है दोस्तों, L T plus F four है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? अब सॉफ्टवेयर पे बात कर चुके हैं तो हार्डवेयर पे बात कर रहे हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? विकल्प क्या है? प्रोसेसर चिप है, प्रिंटर है, माउस है और जावा है। अब हमें बताना है इनमें से कौन सा नहीं, तो प्रोसेसर चिप भी आपका हार्डवेयर बन जाएगा, प्रिंटर भी हार्डवेयर है, जिनको हम लोग छू सकते हैं वो सारी चीज़ें दोस्तों क्या है, एक हार्डवेयर चीज़ें हैं। लेकिन जिनको दोस्तों हम लोग एप्लीकेशन है सॉफ्टवेयर में डालते हैं, जिन पे वर्क करते हैं दोस्तों, यानी जो वर्क हमारा होता है वो सॉफ्टवेयर में आता है। तो जावा क्या है, एक भाषा है, तो ये हमारा सॉफ्टवेयर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, एम एस वर्ड में वर्ड काउंट करने की शॉर्टकट की कौन सी है? क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे। एम एस वर्ड में वर्ड काउंट करने की शॉर्टकट की कौन सी है? तो कौन सी है इनमें? Control plus shift plus G, A number विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, twenty four number question. Question है दोस्तों, कंप्यूटर प्रक्रिया द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, क्या परिवर्तित किए जाते हैं? डेटा। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन दोस्तों, टच स्क्रीन। क्वेश्चन है, टच स्क्रीन किस तरह का डिवाइस है? तो ये कैसा डिवाइस है दोस्तों? अब आप लोग थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए, ये एक इनपुट डिवाइस है। क्या है? इनपुट डिवाइस है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा संस्थापक कौन थे? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो कौन है दोस्तों? टिम बर्नर्स ली है। सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा, टिम बर्नर्स ली। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
क्वेश्चन है दोस्तों, डीटीपी का पूर्ण नाम क्या है, यानी कि हमें फुल फॉर्म बताने हैं डीटीपी का, तो क्या होगा? Daily text printing, desktop publishing, desktop printing या daily text publishing. Right answer क्या बनेगा दोस्तों? डेस्कटॉप पब्लिशिंग होता है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। डीटीपी का फुल फॉर्म होता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, प्रिंट आउट लेने से पहले, प्रिंट आउट लेने से पहले डॉक्यूमेंट को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? सी नंबर विकल्प प्रिंट प्रीव्यू का प्रयोग किया जाता है। किसका? प्रिंट प्रीव्यू का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। प्रिंट आउट लेने से पहले डॉक्यूमेंट को देखने के लिए, यानी अपने दोस्तों कोई भी चीज़ त्रुटि हो गई है उनको दोस्तों करेक्शन करना है, तो उनके लिए हम लोग क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को दोस्तों जब हम लोग लास्ट में उसका प्रिंट आउट लेते हैं, जैसे हम लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया उसको फिर चेक करते हैं, बाद में प्रिंट आउट लेते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है, प्रिंट प्रीव्यू के क्लिक किया जाता है कि अपने सारी चीज़ें चेक कर लीजिए, कहीं पर भी कोई त्रुटि तो नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, बिल्कुल कॉमन सेंस का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार फुल फॉर्म इसका पूछा जाता है ए एल यू का। तो ए एल यू का तात्पर्य क्या है, फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। बी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन है सी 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 का पूर्ण नाम क्या है, यानी कि दोस्तों यहाँ पे भी हम लोगों को फुल फॉर्म बताने हैं। तो सी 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 का फुल फॉर्म क्या होता है, पूर्ण नाम क्या होता है? कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट होता है। एक बार इसका रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। तो ये थे दोस्तों कंप्यूटर जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.